गेम देखो क्या किया उन्होंने, गेम को अप्रिशिएट करो अब कि गवर्नमेंट कैसे गेम खेलता है। तुमको लगता है तुम ही गेमर हो income tax के, क्योंकि तुमको ऐसा एटीट्यूड आता है थोड़ा दो चार चैप्टर पढ़ने के बाद, अब तो मैं चोरी कर लूंगा, ठीक है ना। और लोग कर भी रहे थे ना, मैंने पूरा चोरी बताया आपको। अब आगे का गेम देखो, जब long term capital gain tax होता था तो मेरे एस्टिमेशन में शेयर मार्केट में 2 से 3% लोग ही प्रॉफिट कमाते हैं, 96 टू 98% लोग लॉस कमाते हैं। मतलब माइनॉरिटी प्रॉफिट कमाता है, मेजॉरिटी लॉस करता है। तो tax, long term capital gain tax किससे लेते रहेंगे हम लोग? जिनको कैपिटल गेन हुआ है, राइट। तो गेन के ऊपर टैक्स हुआ करता था। ये सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स है, ट्रांजैक्शन टैक्स है, income tax और गेन टैक्स है ही नहीं। और क्योंकि ये income tax और गेन टैक्स नहीं है, ये तो ट्रांजैक्शन पे लग रहा है, तो आप प्रॉफिट करो या आप लॉस करो, ट्रांजैक्शन तो किया ना आपने, तो irrespective whether you are in profit और लॉस, सिक्योरिटी ट्रांजैक्शन टैक्स तो लगेगा ही। तो ये समझ में आ रहा है? मतलब पहले 3% लोग टैक्स भरते थे, अब कितने परसेंट लोग टैक्स भरेंगे? 100%। नाम अलग है लेकिन ये income tax नहीं है, कैपिटल गेन टैक्स नहीं, इसका नाम क्या है? Security transaction. तुमको क्या है, मैं क्या बता रहा हूं तुमको, मैं सैलरी बोल के पैसे दूं, अलाउंस बोल के पैसे दूं, बोनस बोल के पैसे दूं, या भीख बोल के दूं, तुमको उससे क्या लेना देना? तुमको तो किससे लेना देना है? पैसे मिलने चाहिए। तो हमको भी क्या मिलना चाहिए? टैक्स मिलना चाहिए। देश को क्या मिलना चाहिए? आप जीएसटी बोलो, एक्साइज बोलो, वैट बोलो, कस्टम बोलो, तुमको जो अच्छा लगता है, या एसटीटी बोल दो, हमें तो अल्टीमेटली क्या चाहिए आपसे? तेरे बैंक अकाउंट में से कुछ निकलना चाहिए और हमारे बैंक अकाउंट में कुछ आना चाहिए। समझ में आ रहा है? पहले 3% लोगों से लेते थे, अब 100% लोगों से लेना चालू हो गया। रेट बहुत कम किया, दिखाएंगे वही आपको जैसे समझ में आएगा आपका कुछ जा रहा है तो बोले ए, एग्जम्पशन, देखते क्या रहने का, इधर से क्या कटते जाएगा, हाँ इधर ध्यान नहीं देने का, ध्यान उधर देने का, एग्जम्पशन के ऊपर, खिड़की में देखने का, इधर इंजेक्शन लग जाएगा आपको जो लगना है वो। फिर ये जो होता था ना, जब आप ट्रांजैक्शन 1000 रुपए का करते हो शेयर मार्केट में, ये रेशो है, तो आपको 20 रुपए का गेन होता है। आप समझ रहे हो ना? आप 1000 का शेयर परचेस करते हो, 1000 का शेयर इमीडिएटली 4000 का नहीं होता, 1000 का शेयर धीरे धीरे बढ़ता है, 1002 रुपया, 1005 रुपया, 1008 रुपया। तो आप 20-25 रुपए तक जब आपको गेन आ जाता है, आप वो शेयर्स को सेल कर देते हो यूजुअली। मान लो ऐसे कि 2 टक्का 5 टक्का, अभी 4 दिन में 2 टक्का कमाया, अच्छा ही है ना।
तो ऐसा लोग बहुत ऐसा लॉन्ग टर्म मतलब पंद्रह पचास साल चालीस साल होल्ड करने की बात नहीं करते, एक साल दो साल तीन साल में बेच देते हैं लोग शेयर्स, ठीक है। तो ये यूजुअली ऐसा याद रखो, मिनिमम ऐसा होता है, मान लेते कि ऐसा हुआ, एक कोई आपने ऐसा ट्रांजैक्शन किया जो आपने हजार रुपए का किया था और उसमें आपको गेन कितना हुआ, बीस रुपया। पहले बीस टक्का किसका लग रहा था, बीस रुपए का। अब टक्का तो कम कर दिया गवर्नमेंट ने, जीरो पॉइंट वन परसेंट कर दिया, लेकिन जीरो पॉइंट वन परसेंट बीस रुपए का नहीं, ट्रांजैक्शन वैल्यू का। तुम समझ रहे हो क्या, रेट कम कर दिया लेकिन बेस देखो ना कहां लेकर गया वो, नहीं समझ रहा है, खिड़की में दिखते रहने का। लेकिन क्या दिया आपको, बीस रुपए के ऊपर जो बीस टक्का भरने वाले तो वो एग्जेम्प्ट, लेकिन जीरो पॉइंट वन परसेंट एक हजार रुपए का ले रहा है। चिदम्बरम है वो, ये समझ में आ रहा है? हमको तो क्या चाहिए, टैक्स। तीसरा सुनो आप, तीसरा मैंने आपको एक set off and carry forward करके चैप्टर बताया था। Set off and carry forward chapter का रूल ऐसा है कि आपका इनकम टैक्सेबल है तो आपको सेट ऑफ मिलेगा, और आपका इनकम एग्जेम्प्ट है तो आपको सेट ऑफ नहीं मिलेगा, नो सेट ऑफ। जैसे एग्रीकल्चर का एग्जांपल ले लो, एग्रीकल्चर के ऊपर टैक्स है क्या? नहीं। तो एग्रीकल्चर में अगर फार्मर को लॉस होगा तो क्या वो टैक्सेबल इनकम के सामने सेट ऑफ ले सकता है? नहीं। अरे भैया जिसके ऊपर टैक्स नहीं है उसका हम सेट ऑफ कैसे देंगे? तो पहले मार्केट में टैक्स लगता था और मार्केट में मैक्सिमम लोग क्या बना रहे थे, लॉस बना रहे थे, तो वो लॉस का सेट ऑफ कहीं और से वो लेते होंगे, अदर जो टैक्सेबल इनकम होता है उसके सामने से वो लॉस का सेट ऑफ लेते रहेंगे।
हम्म। हम्म।
जैसे जमीन बेच दिया शेयर में लगाने के लिए, क्योंकि शेयर्स में लॉस हुआ तो घर तो बेचना पड़ेगा अभी, तो घर बेचा तो उधर गेन हो गया, लेकिन ये गेन और वो लॉस क्या हो जाता था, सेट ऑफ, और गवर्नमेंट को टैक्स नहीं मिलता था। मार्केट में लोग आज भी लॉस ही बनाते हैं, मैक्सिमम लोग तो क्या बनाते हैं, लॉस, लेकिन क्योंकि मार्केट को हमने एग्जेम्प्ट कर दिया तो उस लॉस का सेट ऑफ देने की जरूरत है ही नहीं, सेट ऑफ भी गायब कर दिया आपका। मतलब अभी आपने लॉस भी कमाया है
सेट ऑफ
और उसका कोई बेनिफिट नहीं है। पहले लॉस का क्या मिलता था, बेनिफिट मिलता था। ये लॉजिक भी क्लियर हो गया आपको। ये लॉजिक हमेशा पूरे लॉ में चलते रहेगा कि आपको डिडक्शन तो तब दूंगा जब आप टैक्स भरने के लिए रेडी हो, आपको आजादी तो तब मिलेगी ना जब आप खून देने के लिए रेडी हो।
हम्म।
अरे आपको पैसे तो तब मिलेंगे ना जब आप मेहनत करने के लिए रेडी हो, आपको एग्जाम में सक्सेस तो तब मिलेगी ना जब आप पढ़ाई करने के लिए रेडी हो। वैसे ही गवर्नमेंट बोलता है आपको मैं बेनिफिट तब दूंगा income tax में जब आप टैक्स देने के लिए रेडी हो। जिसका आप टैक्स ही नहीं भरते उसके ऊपर बेनिफिट क्यों मांगने आए हो? यहां तक क्लियर है? चलूं आगे?
यस।
तो ये तीन नंबर का ये हो गया।
चार नंबर। गेम समझ रहा है ना? आपके बेनिफिट कम होते जा रहे हैं दिन ब दिन। यहाँ पे आपको दिखाया क्या जा रहा है? एग्जम्पशन के ऊपर फोकस करो, आपका ध्यान इधर से भटके नहीं। आपको बेनिफिट क्या दिया है?
अच्छा।
आपको पूरा एग्जम्पशन दिया है, लेकिन आपसे लिया क्या क्या जा रहा है? एसटीटी किस पे? ट्रांजैक्शन वैल्यू पे। लॉस का बेनिफिट मिलेगा क्या? नहीं मिलेगा। ये सब कुछ लिया जा रहा है आपसे, लेकिन दिखाया क्या जा रहा है? अरे और क्या ले लोगे गवर्नमेंट से, पूरा ही तो टैक्स फ्री कर दिया। मुझे बताओ लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन किसको होता है? सेलर को होता है कि बायर को होता है? गेन तो सेलर को होगा ना, तो गेन टैक्स सेलर भरता था।
हम्म।
लेकिन जब मार्केट में ट्रांजैक्शन होता है, शेयर मार्केट में जब ट्रांजैक्शन होता है, तो ट्रांजैक्शन बायर करता है कि सेलर करता है?
बाय।
अरे दोनों करते हैं ना। सेलर ने सेल का ट्रांजैक्शन किया और बायर ने बाय का ट्रांजैक्शन किया। एसटीटी हम दोनों से लेते हैं। <laughs> तुम नहीं समझे क्या कर रहा है वो। ट्रांजैक्शन हजार रुपए का ही हुआ है, लेकिन टैक्स दो हजार के ऊपर लग रहा है, क्योंकि आपने हजार रुपए का सेल किया और किसी ने हजार रुपए का बाय किया, ट्रांजैक्शन वही है। चिदम्बरम जी है वो, उनको अंडर एस्टिमेट नहीं करते। फिर आप बोलो मॉरिशियस से आते हैं, मॉरिशियस की जब ट्रीटी साइन हुई थी तभी एसटीटी करके इंडिया में कुछ था ही नहीं, तो उस ट्रीटी में एसटीटी एग्जेम्प्ट था ही नहीं।
ढाई। नहीं।
तो मॉरिशियस का जो रूट हमें बंद करना था वो तो यहां पे खुला ही नहीं है।
हम्म।
और अभी आप मॉरिशियस जाओगे क्यों? अभी डायरेक्टली इंडिया में आओगे तभी भी आपको क्या नहीं है, टैक्स ही नहीं है ना।
एग्जाम।
तो अभी मॉरिशियस के रूट से आओगे तभी भी टैक्स नहीं है, और डायरेक्टली इंडिया में आओगे तभी भी टैक्स नहीं है। और इंडियन लोग इंडिया में जो इन्वेस्ट कर रहे थे उनके पास भी टैक्स नहीं है। और एसटीटी, एसटीटी तो सबको है, मतलब मॉरिशस वालों को भी एसटीटी है।
सबके लिए। हम्म।
मजा आया कि नहीं आपको बताओ?
मजा।
हाँ, गवर्नमेंट ऐसा सब करता है। इनको दस साल लगे साहब ये समझने के लिए हमको एग्जम्पशन दिखा के एसटीटी से मारा जा रहा है। <laughs> दस साल तो कंफ्यूज थे ये लोग <laughs> कि कुछ तो कट रहा है, समझ नहीं रहा है कि क्या कट रहा है। बहुत टाइम लगा इनको फॉरेनर्स को समझने के लिए कि इंडिया ने किया क्या है। फिर उन्होंने गवर्नमेंट बदल दी, ऐसे मुझे लगता है। अरे बिजनेस के पास ही तो पैसे होते हैं ना, तो उन्होंने बीजेपी को मौका दिया होगा कि आप आ जाओ यार, ये लोग दिखाते कुछ और है, मारते किधर और है। तो नई गवर्नमेंट आई, अरुण जेटली सर के पास ये सब गए।
या अरुण जेटली सर जब घूमते थे उनको पूछा गया कि साहब ये गलत हो रहा है हमारे साथ। उन्होंने बोला ठीक है तो क्या चाहते हो आप? तो उन्होंने बोला वो एसटीटी हटा दो, अच्छा नहीं लग रहा हमको। तो अरुण जेटली सर ने बोला एसटीटी तो नहीं हटेगा, पैसा तो चाहिए हमारे देश को, एसटीटी तो रहेगा, लेकिन एक रूट बनाऊंगा मैं इंडिया में, जैसे मॉरिशस था ना, वैसे इंडिया में एक रूट बनाऊंगा। इस रूट से अगर आप इंडिया में आओगे तो आपको एसटीटी नहीं लगेगी, बाकी आप किसी भी रूट से इंडिया में आओगे तो आपको एसटीटी लगेगी। इस इंडिया को इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर बोलते हैं, याद रखोगे ये word, international financial service centre. इसका नाम अभी है गिफ्ट सिटी, इसका कुछ तो फुल फॉर्म है गिफ्ट सिटी का, ये गुजरात में है, ठीक है ना। इस, इस सिटी का नाम क्या दिया है अभी? गिफ्ट, गिफ्ट का फुल फॉर्म है गुजरात इंटरनेशनल फाइनेंशियल, ऐसा कुछ तो होगा नाम, हम देखेंगे या देख ही लेते हैं ना, क्यों ऐसा गेस क्यों करे फालतू का। Gujarat international finance tech city, इसका नाम क्या है? गिफ्ट सिटी, ठीक है ना। और ये कहाँ पे लोकेटेड है? गुजरात में। लोग ऑब्वियसली गुजरात है तो गुजरात में लोकेटेड है, लेकिन गुजरात में अहमदाबाद में है। दिख रहा है आपको यहाँ पे, गुजरात में कहाँ पे है? अहमदाबाद में। तो अगर आप गिफ्ट सिटी से इंडिया में आओगे तो आपको मैंने एक बेनिफिट बता दिया, क्या बेनिफिट है? एसटीटी नहीं लगेगा। तो फॉरेनर ने मांगा, गवर्नमेंट से मांगा कि ऐसा कुछ करो कि यार एसटीटी हट जाए। सबसे एसटीटी गिफ्ट सिटी से अगर आप इंडिया में आओगे तो एसटीटी नहीं लगे, बाकी लोगों से लेंगे। गिफ्ट सिटी से हम फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को एनकरेज करते हैं, एफडीआई को लेने, लेकर आते हैं इंडिया में ना। हम चाहते हैं कि नहीं फॉरेनर हमारे देश में इन्वेस्ट करे, बोलो। और आप उनके साथ फेयर ट्रीटमेंट करना चाहते हो कि हाथ आगे करके पीछे से मारना चाहते हो? फेयर ट्रीटमेंट, चलो आपसे टैक्स नहीं लेंगे, एसटीटी नहीं लेंगे, लेकिन आप कहां से एंट्री करोगे? गिफ्ट सिटी से। ये समझ में आ रहा है? गिफ्ट सिटी से I L I F S C से एंट्री करोगे, इंटरनेशनल फाइनेंशियल सर्विस सेंटर से इंडिया में एंटर करोगे, तो उसके कुछ ना कुछ कंडीशंस रखे होंगे गवर्नमेंट ने। फॉरेन करेंसी लेकर आना है, ये चोर पुलिस खेलने का नहीं है, आप भी फेयर रहो तो हम भी फेयर रहेंगे, ये आप ये मॉरिशस रूट वगैरह ऐसे धंधे हमारे साथ मत करो। तो लेट्स बी ट्रांसपेरेंट, आप भी ओपन हार्ट से आ जाओ, हम भी आपको ओपन हार्ट से, लेकिन अगर तुम खेलने के लिए अगर आओगे तो लेट्स प्ले देन, तो खेलते रहते हैं फिर। आप थोड़ा दो, दो, दो बॉल की, दो ओवर की बैटिंग आप कर लो, चार, चार ओवर की फिर हम कर लेंगे।
ठीक है ना। आपने चूना लगाना चालू किया तो हम एंटी चूना लेके बैठे हैं यहाँ पे। तो Arun Jaitley sir was very open, I give you benefit but you have to fulfil the condition. तो एक तो ये मैंने बता दिया आपको। दूसरा उन्होंने बोला, उन्होंने एक अमाउंट दिया जो मुझे जितना याद आ रहा है कच्चा, वो है 58 लाख करोड़ का कैपिटल गेन एक साल में होता है। उस जब अरुण जेटली सर ने ये स्पीच दिया था, शेयर मार्केट से लोग 1000, 2000, 5 लाख ऐसा नहीं कमा रहे, कितना कमा रहे हैं? 58 लाख करोड़ का इनकम कमाया जाता है, और जो 1038 में एग्जेम्प्ट किया जाता है। मतलब छोटी अमाउंट नहीं है, ये बहुत बड़ी अमाउंट है। अरुण जेटली सर ने बोला मैं इसको टैक्स करना चाहता हूँ, मेरा देश मुझे डेवलप करना है और बिना Taxation के देश डेवलप नहीं होता, और तुम सब अमीर लोग हो, इतना पैसा कमाते हो, आप टैक्स नहीं भरोगे तो कौन भरेगा। तो इनको टैक्स करना था शेयर मार्केट को। तो उन्होंने क्या किया फिर, उन्होंने एक 112A करके सेक्शन लाया। क्या लाया? 112A। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का नॉर्मल सेक्शन कौन सा है देश का? 112। 112 में ही क्यों नहीं टैक्स किया? क्योंकि 112 में 20% का रेट है। अरे 20 टका है ना, नॉर्मल जमीन बेचोगे, ज्वेलरी बेचोगे, कितना टैक्स लगता है देश में? 20%। लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन का टैक्स का रेट 20% है। तो शेयर मार्केट को भी उसी में डाल देते हैं, लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन को 20% पे टैक्स कर देते हैं। लेकिन शेयर मार्केट को उन्होंने बोला नहीं, मैं अलग से एक सेक्शन लाता हूँ और मैं टैक्स का रेट 10% रखता हूँ, मैं आपसे टैक्स लेना चाहता हूँ लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं, 10 टका दे दो बस, 10 टका दे दो। क्यों 10 टका, 20 क्यों नहीं? क्योंकि आपने पहले से क्या भरा है? एसटीटी भरा है, तो आपके ऊपर डबल Taxation हुआ है। मतलब आपके फादर ने अगर जमीन बेची तो उससे 20 टका लेंगे। फादर आपकी जमीन किसी ना किसी मजबूरी में बेचेगा ना, और शेयर मार्केट में कोई ट्रेडिंग करके खाली पैसा कमा रहा है उससे गवर्नमेंट 10 टका ले रहा है। तो आपको फेयर लग रहा है कि अनफेयर लग रहा है? अनफेयर लग रहा है, क्योंकि यार मेरे बाप ने जमीन बेच दी, मेरे से आप 20 टका लेते हो, कोई शेयर मार्केट में ट्रेडिंग करके कमा रहा है, अमीर, वो अमीर है, मैं गरीब है, उससे 10 इसलिए लिया जा रहा है क्योंकि उसकी पहली ली चुकी है। किसमें? तो वो 2 टैक्स भर रहा है, आपके फादर खाली एक ही टैक्स भरने वाले हैं, ओके। और आपके फादर को भी टैक्स बचाना है तो हमसे बात करो, हम दिखाएंगे कि कैसे टैक्स बचाया जाता है। आप गरीब हो ना तो आपको एग्जम्पशन डिडक्शंस कुछ मिलेंगे, लेकिन लॉ पढ़ना पड़ेगा आपको। इधर एग्जम्पशन डिडक्शन कुछ नहीं है, 10% भरना ही पड़ेगा। लेकिन ऐसा अज्यूम करना ठीक है क्या कि शेयर मार्केट में जो भी वो अमीर है मैं आप लोगों को भी बता रहा हूं, शेयर्स खरीद के रखो, शेयर्स खरीद के रखो। आप लोग कहां अमीर हुए हो, धीरे धीरे हो जाओगे ना। और अगर, अगर अभी आपने ट्रेडिंग किया तो आपको गेन कितना होगा? आपने पचास हजार शेयर मार्केट में लगाए थे, आज वो सत्तर हजार के हो गए, कुछ मजबूरी आपने सत्तर हजार के शेयर बेच दिए, गेन कितना हुआ आपको? उसका दस टका लग जाता ना आपको। अरे टैक्स हो गया ना, अभी टेन थर्टी एट डिलीट कर दिया उन्होंने, अरुण जेटली सर ने टेन थर्टी एट डिलीट कर दिया, बोला नहीं एग्जम्पशन नहीं, टैक्स लगेगा शेयर मार्केट के ऊपर। काय का एग्जम्पशन? तो आपको बुरा लगेगा कि नहीं, मैं बीस हजार ही कमाया, मेरे से दस टका ले लेते हो, मैंने भी मजबूरी में ही शेयर बेचे थे। तो उन्होंने बोला सुनो गरीब लोगों, अगर आपका gain, long term capital gain अगर एक लाख रुपए तक है तो टैक्स आज भी नहीं है, टेन थर्टी एट हट गया है, लेकिन वन वन टू ए का टैक्स का रेट का लैंग्वेज ही ऐसा है, टेन परसेंट अबव वन लाख, ऐसा टैक्स का रेट जिंदगी में पहली बार लिखा गया है। नहीं तो रेट लिखा होता है खाली टेन परसेंट, ट्वेंटी परसेंट, थर्टी परसेंट, इसमें क्या लिखा वन वन टू ए में टेन परसेंट अबव वन लाख। तो आपका अगर तीन लाख का गेन होगा तो तीन लाख टैक्स नहीं लगेगा, दो लाख पे लगेगा। और सेवेंटी एटी थाउजेंड अगर कमाए तो टैक्स फ्री। मतलब हर साल लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन कितना कमा सकते हो टैक्स फ्री? प्लानिंग करने वाले बच्चे बताओ, हर साल एक लाख कमा सकते हो और आपको कोई प्रॉब्लम नहीं है। तो किसी एक साल में अचानक पांच लाख कमाने से अच्छा क्या है, हर साल में एक एक लाख कमाते जाओ ना, व्हाइट का पैसा टैक्स फ्री। अरे समझ रहा है क्या आपको? अलग अलग तरीके से आपको लॉ पढ़ना पड़ेगा। तो ये अरुण जेटली एरा है जहां पे वो टैक्स भी लेते हैं और लोगों को बुरा भी, बुरा लग रहा है क्या आपको? बुरा लग रहा है क्या आपको? टैक्स लग रहा है शेयर मार्केट के ऊपर, आपको बुरा लग रहा है क्या? बहुत ज्यादा टैक्स लगाया क्या? Ten percent is the tax haven rate. Tax haven country जिनको बोलते हो ना आप, उस देशों में पंद्रह टके का Tax Rates होता है, बारह से पंद्रह रेट होता है टैक्स हेवन कंट्री में। हमने दस रखा है, कमी है कि नहीं? तो कौन बोलता है इंडिया टैक्स हेल है, टैक्स हेवन है? सिस्टमेटिकली करोगे तो टैक्स हेवन ही है। आप मार्केट में सौ करोड़ कमाओ, कितना टका रेट? दस परसेंट, तीस टका नहीं लगेगा, अरे दस टका ही लगेगा। तो हजार करोड़ कमाओगे तभी भी, तो कहां प्रोग्रेसिव है? दस टका नहीं दे सकते ऐसे देश में जो देश आपको सौ करोड़ कमा के दे रहा है। और आपने किया भी क्या? आपने सौ करोड़ कमाने के लिए क्या किया? कुछ नहीं, किसी एक कंपनी में शेयर्स लेके रख दिए, वो कंपनी ने मैं सब कुछ किया है, इस देश ने सब कुछ किया है, इस देश के लोगों ने किया है, और आपने बेटे बेटे सौ करोड़ कमा लिए और उसका दस टका भरने में आपको तकलीफ हो रही है। होती है क्या मुझे बताओ? और कोई देश है दूसरे जो चालीस टके का टैक्स रखते हैं, तीस टके का टैक्स लगते हैं फॉरेनर्स के लिए, हमारे देश ने कितना रखा है? और इसके वजह से इंडिया में फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट बढ़ गया है कि हम टैक्स लेते हैं लेकिन चोरी चोरी मारी करके नहीं, ओपनली। आप बोलोगे सर मैं फॉरेनर हूं, मुझे एसटीटी नहीं भरना है, मत भरो। कौन से रूट से आओ? गुजरात से आओ, गिफ्ट सिटी से आओ, आपको एसटीटी नहीं लगेगा।
तो कोई अनफेयर नहीं है। अभी इंडिया के जो रिच क्लास है वो बता रहे अभी आईएफएस जो है खाली फॉरेनर्स के लिए ओपन है। हमारे यहाँ का एक रिच क्लास है वो डिमांड कर रहा है कि हमें भी आईएफएससी में एंट्री दे दो, कि हम भी हमारा थोड़ा बचा सकते हैं। गवर्नमेंट पॉलिसीज लेगा, मैंने बोला ना हंड्रेड डेज का कुछ एक एक्शन प्लान चालू है, they will bring something, they will bring something new, आने वाला है और कुछ नया। तो अभी हम जिस पीरियड में, वो कौन सा पीरियड है, 2018 के बाद वाला पीरियड है, 2018 में ये अमेंडमेंट आया है। वेरी प्रिसाइज फर्स्ट फेब 2018 पे अनाउंस हुआ है। समझ में आ रहा है आपको? और वो अनाउंसमेंट मैं आपको दिखाना चाहता हूँ, अरुण जेटली सर का वीडियो दिखाना चाहता हूँ, पार्लियामेंट का स्पीच दिखाना चाहता हूँ, लेकिन अगले लेक्चर में करेंगे। ये डिस्कशन थोड़ा इंपॉर्टेंट डिस्कशन है, क्योंकि अभी प्रेजेंट लॉ पढ़ाना है मुझे। अभी तक तो खाली क्या पढ़ा रहा था, इतिहास, लेकिन इतिहास पढ़ोगे तो लॉ क्लियर हो रहा है आपको, समझ में आ रहा है? वन वन टू ए में रेट टेन परसेंट क्यों है, एक लाख का एग्जम्पशन क्यों है? तो याद रखना थोड़ी ना क्या पड़ता है। चीज़ों को अगर आप चाहोगे, उनसे प्यार करोगे, उनके लॉजिक में जाओगे, उनके इतिहास में जाओगे, वो किसने लाया अगर वो देखोगे, तो it will become a living entity. और अल्टीमेटली पर्पज याद होना चाहिए, देश डेवलप करना है कि नहीं करना पड़ेगा ना। 47 तक का डेडलाइन दिया है उन्होंने, विकसित भारत आके रहेगा। और कुछ कुछ इकोनॉमिस्ट तो ऐसे बोलते हैं 2047 तक जाने की जरूरत भी नहीं है। इसमें से कुछ लोग अगर भड़क गए ना, यत यूथ, 47 क्या, उसके पहले ही लॉन्च हो जाएगा विकसित भारत। खाली अभी आप सोए हुए हो, जाग जाओ। रिकॉर्डेड लाइन वाले बच्चे भी जो देख रहे हैं, जाग जाओ, कुछ ऐसा करके दिखाओ कि दुनिया वाह वाह करे, ठीक है ना। तो हमें वो करना है, और मैंने तो चालू कर दिया है, अपना तो गुरुकुल बन के रहेगा। हम्म? चलो नमस्कार।